तो एक बार फिर हम राजी भाई को अब सुनेंगे और मेरी गुजारिश है कि आप जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें ताली बजाएंगे तो आपके अंदर उर्जा का संचार होगा और हवा का स्पंदन आप महसूस करेंगे और वही हवा आपको मिट्टी के खुश्बू बिखेरेगी और अब अपने सूत्रों को बिखेरने आए हैं हमारे भाई राजीव दिक्षित जी राजीव भाई ने मुझे कहा था कि व्याख्यान के दौरान अगर बाबुजी शोवाकान जी हमारे बगल में रहेंगे तो एक आशिरवाद मेरे इर्दगिद मटराएगा इसलिए उनसे गुजारिश है कि रुपया मंच पर आएं और उनके बगल में बैठें तो मंच राजीव दिक्षित को समगते कल मैंने आपसे जो बातें कहीं थी उन मेंसे बहुत सारी बातें आपको याद होंगी शायद आपने लिखी भी होंगी मुझे कल एक जानकारी दी बाबुजी ने वो जानकारी आप सब तक पहुँचे ये मेरी उनसे विंती है उन्होंने जानकारी दी कि एक बार वो TVS ग्रूप है ना TVS जो यहां का चिन्नई का सबसे बड़ा गुरूप है और शायद भारत के सबसे बड़े गुरूप में उनकी गिंती है उनके घर वो भोजन करने गए थे तो जराब बताएं सभी भाई भानों को नमस्कार आज से करीब अठाइस तीस साल पहले जब प्रफावती देभी ट्रस्टन प्रफावती जब प्रकास का विन्यास हुआ था तो TVS की मलकाई भी इसकी ट्रस्टी वनी थी और पहला मीटिंग उनी के घर में हुआ था जिसमें रामनात गुएन का, M.A.M. राम स्वामी और महालिंगम जितने भी यहां के अलिमिनरी से सभी हमारे ट्रस्टी हैं इस अंस्ता के तो उन्हीं के घर में पहले मीटिंग हुई थी तो हम लोगों को खाने पर नमंतरंत भी था तो खाय तो मैंने का यह दाल बहुत पादिश्थ है जिसके बारे इन्होंने कहा थाMel Rhira को कहा कि इसको यह कैसी किये हैं तो देखिए चुलिय के ऊपर में तो मती का बरतन था तो उनके घर में मती का मैंने कहां कि तब तो गैस बहुत ख़रचा होता होगा को बहल हाँ डास ख़रचा होता है लिक़िक मैं उसकी सब्सक्राइब इनको इनको बता है कि आप जो मत्डीक बरतन के अब जीरे मत्डी बरतन फिर अधिशन है क्योंकि हम भीआ सब्सक्राइब ने तो ऩर गर इंग सब्सक्राइब और मैं पपता तो कि geral keeping दर्तन रोटी भी अब आएगा फिर इसी तरह धनेवारे ये बात आपके ध्यान में इसलिए लाने की जरूरत है कि TVS ग्रुप जो हजारों करोड के एंपाइर का मालिक है उनके घर में अगर मिट्टी के बरतन इस्तेमाल हो सकते हैं तो आपके घर में भी हो सकते हैं माने हमको ये बहाना ना मिले कि मिलते नहीं है जी समय बहुत लगता है जी क्या उसको खटरा करने का ये जो मन के अंदर की हमारी जो रुकावटे हैं ये कभी नहीं आए इस द्रश्टी से इस उधारन का बहुत महत्व है और ये उधारन में हिंदुस्तान के ऐसे हजारों लो इस्तेमाल होते हैं आपको सुन कहरानी होगी धिरु भाई अंबानी के घर में रोटी हमेशा मिट्टी के तवे पर बनती है एक बार मुझे भी मौका मिला उनकी धरम पत्नी श्रीमती कोकिला बहन से बात करने का कि आप ये मिट्टी के तवे पर रोटी क्यों बनाती है ये तो पिछडे पन की निशानी है ये ऐसा मैंने जान बूच के बोला हम तो ऐसा मानते हैं कि आप अठारवी शतावदी में जा रहे हैं मिट्टी के बरतन की रोटी माने तवे के तो कोकिला बेर ने का कि जो जो कहे मुझे उसकी परवा नहीं मुझे ये रोटी पसंद है और ह पिट्टी के तवे पर रोटी बना रहे हैं और खा रहे हैं और मैं विनमरू रूप से आपसे कहना चाहता हूं कि वो आपसे जादा स्वस्थ है और आपसे जादा तंदुरुस्थ है अगर हमें अपना स्वास्थ और तंदुरुस्ती बना के रखनी है बचा के रखनी है त कि अगर मानलो हिंदुस्तान में 112 करोड लोग है, 112 करोड लोगों में 20 करोड परिवार है, 20 करोड परिवारों में 20 करोड रसोई घर है, अगर 20 करोड रसोई घर में मिट्टी का तवा आने लगे तो 20 करोड तवा बनने लगेगा और लाखों कुमारों को रोजगारी मिल जाए जो बेरोजगार बैठे हैं जिनके पास काम ने अगर मिट्टी की हांडी में 20 करोड परिवारों में दाल बनने लगेगी चावल बनने लगेगा तो करोडों कुमारों को हांडी बनाने का काम मिल जाएगा जो आज बेकार बैठे और हिंदुस्तान में कुमारों की संख्या तो इतने बड़े समाज को अगर रोजगार हम दे पाते हैं, तो बहुत बड़ी बात है, इसलिए अर्थवियवस्था को भी मदद होती है, आपका स्वास्त तो अच्छा रहता ही है, और मेरी जो मन की बात है, वो आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ, कि मिट्टी से आपका ज जड़ाओ रहता है, मिट्टी से जोड़े रहना ये सबसे बड़ी बात मानी जाती है, हम पता नहीं कहां कहां से चिन्नई में आये हैं, कोई बिहार से आया, कोई राजिस्थान से, कोई गुजरात से, लेकिन अक्सर मन में आता है कि अपनी मिट्टी से जोड़े रहें, तो और अर्थ व्यवस्था के लिए भी बहुत अच्छा है। प्रेशर कुकर का खाना ना खाएं। मिट्टी में है सल्फर मिट्टी में है आपके शरीर को हर दिन हर दिन 18 तरह के सुक्ष्म पोशक तत्तों की जरूरत होती है जिनको आप अलग-अलग भाशा में बोल देते हैं कि हमको प्रोटीन्स चाहिए हमको विटेमिन्स चाहिए हमको कार्बो हाइडरेट्स चाहिए हमको fats चाहिए ये doctor कहता है ना आज की भाषा में कि आपको protein की कमी हो गई है protein चाहिए आपको carbohydrates जादा चाहिए आपको fats जादा चाहिए तो ये जो कुछ भी चाहिए इनको रसाइन शास्तर की भाषा में मैंने आपको समझाया कल और आज कह रहा हूं कि ये 18 तरह के सुक्षम पोशक तत्व हैं जिनको मिल जाने से आपके भोजन को संपूनता मिलती है माने भोजन पून होता है और संयोग से या प्रकरती के कुछ ऐसे नियम से ये सारे तत्तों मिट्टी में है इसलिए मिट्टी के बरतनों का उपयोग आपके लिए बहुत ही अच्छा है दूसरा मैंने आपको कारण बताया था विज्यान का जिस वस्तु को खेत में क्रशी भूमी में पकने में जितना ज्यादा समय लगता है रसोई घर में भी उसको ज्यादा समय में ही पकाना चाहिए क्योंकि मैंने आपसे कहा कि खेत की मिट्टी में अरहर की दाल खड़ी है 7-8 महीने में तयार होती है 7-8 महीने धीरे धीरे उसने प्रोटीन लिया प्रोटीन के रूप में कुछ केमिकल्स उसने लिये मिट्टी से ये 7-8 महीने तक लेते रहें अरहर की डाल के दाने उसकी जड़ों की मदद से तने की मदद से अब वो डाल तैयार हुई है तो उसको पकाने में भी समय लगना चाहिए जल्दी से आपने पका दिया तो उसके अंदर जो प्रोटीन्स गए हैं जो बहुत तरह के माइक्रो न्यूट्रिन्स मिट उसना जादा होता है कि दाने तूटते हैं पकते नहीं हैं वो तूटते हैं और तूटे हुए दाने गरम पानी हैं नीचे से वो आपको ऐसा लगने लगता है कि वो पक गए हैं वो पके नहीं वास्तम में वो सौफ्ट हो गए हैं मुलाहिम हो गए हैं पकने से मतलब मैंने आपको बताया था कि उसके अंदर जो कुछ भी प्रकरती ने दी है पोशकता वो आपको मिलने की स्थिती में आ गई या नहीं तब हम उसको कहते हैं कि यह पक गया है चाहे वो गेहू का दाना हो चाहे अरहर का दाना हो या तूर का तो यह बात अगर आपके ध्यान में आती है कि पकना मतलब क्या होता है और उबलना मतलब क्या होता है एक शब्द है उबलना उबलना होता है प्रशर कुकर में पकना होता है मिट्टी की हांडी में क्योंकि मिट्टी की हांडी में धीरे धीरे पकती है हर चीज़ कारण क्या है मिट्टी जो है ना उश्मा की कुछालक ह आप मैंसे जो विद्यारती हैं वो जानते हैं बैड कंड़क्टर है उश्मा की कुछालक है बने मिट्टी को कोई चीज जल्दी उश्मा के रूप में मिलेगी नहीं धीरे ही धीरे फिर दाल पकेगी और दाल पकेगी तो धीरे धीरे उसके माइक्रो न्यूट्रियंट्स पान इसके लिए बनाई ये जो दाल बनी है न आप अगर ध्यान से देखें तो दाल का उपर का हिस्सा है जो आप खा रहे हैं फल के रूप में बीच का हिस्सा है वो जानवर खा रहे हैं तो भगवान प्रकरती ने ऐसी व्यवस्था दी है गेहूं है गेहूं का उपर का हिस्सा वो आप खा रहे हैं, बीच का जो बचा हुआ हिस्सा है जिसको तना कहते हैं, वो जानवर खा रहे हैं, और अंत का बचा हुआ जो हिस्सा होता है, जिसको जड़ कहते हैं, वो धर्ती के लिए होता है, मिट्टी के लिए होता है, प्रकरती ने बहुत सोच कर ये सब बनाया, भ प्रकरती की धर्ती या मिट्टी के लिए तीसरा हिस्सा हर एक फसल में यही देखेंगे आप तो जो आपके लिए बनाया है भगवान ने वो बहुत सोच समझ कर बनाया है जो जानवरों के लिए है वो भी सोच समझ कर है और मिट्टी के लिए तो उसका अगर जीवन में फाइ रेफ्रिजरेटर के बारे मारे रेफ्रिजरेटर एक ऐसी वस्तू है जिसमें रखी हुई कोई भी वस्तू को सूरी का प्रकाश नहीं मिलेगा पवन का इसपर्ष नहीं होगा आप जानते हैं कि रेफ्रिजरेटर जो काम करता है उसके एक बुनियादी सिध्धान्त है वो क्य प्रकरती की मदद से तो आपका रूम टेंपरेचर 30 डिगरी 35 डिगरी या 22 डिगरी 25 डिगरी है तो प्रकरती के विरुद जाकर उसको काम करना पड़ेगा तो उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगेंगे तो ऐसी गैस रसाइन शास्त्र में जो तापमान को कम करने में काम में आती हैं उन गैसों का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करेगा और एक दो नहीं ऐसी बारे गैसों का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करता है जिनको विज्ञान की भाशा में CFC कहते हैं क्लोरो फ्लोरो कार्बन्स जिसमें क्लोरीन भी है फ्लोरीन भी है और कार्बन डाइ अगर आप रसाइन शास्तर की डिक्षिनरी निकाल कर देखें, आप में से जिनों ने पढ़ा है केमिस्ट्री उनके लिए तो आसान है, जिनों ने नहीं पढ़ा वो डिक्षिनरी निकाल कर देखें, क्लोरीन, क्लोरीन के सामने लिखा हुआ है जहर, सीधे डिक्षिनरी देख हैं तो अत्यंत जहर और करबंडायॉक्साइड तो जहर का बाप आप जानते हैं कि शरीर का यह जो स्वास व्वास की क्रिया है प्राणायाम जिसको आप कहते हैं इसमें आप क्यों चोड़ते हैं रख लीजिए इसको अंदर अगर इस से इतना ही प्रेम है कि रेफ्रिज रेटर लाके आपने घर के सबसे अच्छे स्थान पर रखा है जो हर समय कार्वन डायोकसाइड से ही खेल रहा है तो आप अंदर की कार्वन अंदर ही रख लीजिए बाहर मत छोड़िए बहुत प्रेम है आपको इससे तो आप मर जाएंगे शान नहीं लगेगी रात नहीं लगेगी मिनिट में मर जाएंगे इसलिए प्रकरती ने विवस्था ऐसी बनाई है कि कार्वन डायोकसाइड जो आपको मार डालेगी इसको बाहर निकालते रहना है अब ये बाहर निकले तो आप स्वस्त रहें कार्बन डायोकसाइड जैसी ही खराब गैसों में कलोरीन और फ्लोरीन की गिंती होती है अब ये तीनों कार्बन से मिला हुआ, कलोरीन से मिला हुआ, फ्लोरीन से मिला हुआ बारे गैस एक साथ रेफरिजरेटर छोड़ता है सी एफसी वन गैस का नाम है सी एफसी वन सी एफसी टू सी एफसी त्री ऐसी सी एफसी ट्वैल्व तर बारे गैसे एक साथ छोड़ता 24 घंटे छोड़ता रहता है क्योंकि वो चालू है आपके घर में अब इसमें आपने जो कुछ भी रखा है वो सब इन गैसों के प्रभाव इस टील के मोटे पट्टे को रख दीजे उससे निकल जाने वाली गैस है हाई प्रशर तो अगर आप इतने सारे जहरीली गैसों से युक्त भोजन को दो गंटे तीन गंटे पांच गंटे उसमें रखके फिर खा रहे हैं तो माफ कीजे आप भोजन नहीं जहर ही खा रहे है बस जहर में अंतर इतना है कि एक जहर है तातकालिक और दूसरा है दीरग काले दीरग काले जहर थोड़ा थोड़ा खाएं तो पांस साथ साल में पता चला देगा तातकालिक खाएं तो एक मिनट में आपको पता चल जाएं तो इसलिए मेरी आपको विंती है कि आपके घर मे refrigerator अगर ले लिया है तो इसका इस्तेमाल कम करिए सबसे अच्छा है बंद करिए और मेरी बात माने तो बेच दीजे कोई भी second hand खरीद लेगा और नहीं बिक्ता तो लोहे के भाव में बेच दीजे तो भी आप फाइदे के सौदे में रहेंगे क्योंकि इसके रखे रहने से जो मन में लालच है लालच पता ही क्या है अगर ये है तो कुछ तो करो इसका अगर ये है तो कुछ तो करो इसका अगर ये है तो कुछ तो करो इसका तो कुछ तो के चक्कर में हम जबरजस्ती जादा जादा खाना बनाते हैं और इसमें रखते जाते हैं सबेरे का शाम को शाम का अगले दिन सबेरे अगले दिन का शाम को ये चक्कर चलता रहता है और ये चक्कर में खाने का पोशकता का नाश होता रहता है और मैं आपको एक विनम्रता पूरवक दूसरी जानकरी देना चाहता हूँ कि रेफ्रिजरेटर का आविशकार हुआ तो उसके पीछे कारण क्या था हर वस्तु के आविशकार के पीछे कारण होता है तो इसका कारण था थंडे देशों की थंडे देश हैं अमेरिका, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, स्वीडन, सुजलेंड, डेनमार्क, नौर ये बहुत तकलीफ देने वाला वेरियेशन है आप कभी एक अनुमान करने के लिए प्रयोग करिये मैंने किया था मैंने एक प्रयोग किया था कि एक बार मैंने क्या किया बरफ बरफ का सिल्ली एक, दो, तीन, चारों तरफ से लगाके मैं उसके बीच में लेट गया तो प्रयोग केमिस्ट्री को अब्जर्व किया तो मैं बहुत ही परिशान था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि उन लोगों का क्या होता होगा जो इसी बरफ के तापमान में छेचे महिने सोते हैं, रहते हैं, लेटते, उनका क्या होता हो आठाट महिने धूप नहीं निकलती क अनाडा में, अमेरिका में, यूरोप के देशों, धूप नहीं निकलती, टेंपरेचर नहीं होता, और यही परिस्थती में उनको सोना पड़ता है, तो कितनी तकलीफ हैं उनके शरीर को होती होंगी, और शरीर के साथ उनके भोजन को होती होंगी, क्योंकि शरीर भोजन से ह तो भोजन को ये सारी तकलीफ हैं थोड़ी कम हो उसके लिए वहां के वैग्यानिकों ने रात दिन मेहनत करके ये मशीन बनाई और उन्होंने कहा कि जो टेंपरेचर को हम प्रकरती के रेगुलेशन में हैं हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते कुछ एरिया हम ऐसा बनाएं जिसको ह हम कंट्रोल कर सके हम जब चाहें टेंपरेचर को बढ़ा सके घटा सके इसके लिए रेफरिजरेटर बना तो ये उनकी मजबूरी में से निकली हुई मशीन है कोई उन्होंने बहुत आगे प्रोग्रेस करके ये बनाया ऐसा नहीं है उनकी मजबूरी है उस मजबूरी में से ये निकला और उनकी सबसे बड़ी मजबूरी ये है कि एलोपेथी में कई दवाएं ऐसी है जो ज़्यादा तापमान पे खतम हो जाती है और कम तापमान पे भी खतम हो जाती है बहुत सारी दवाएं एलोपेथी में ऐसी है जो हाई टेमपरेचर पे भी खतम हो जाती है मने उन दवाओं का असर नहीं रहता लो टेमपरेचर पे भी खतम हो जाती है तो उन दवाओं को रखने के लिए एक टेमपरेचर हमारे कंट्रोल में रहे इसके लिए फ्रिज बना वो पानी रखने के लिए नहीं बना, डाल रखने के लिए नहीं बना, सबजी रखने के लिए, दवाएं रखने के लिए बना और आपको एक और जानकारी दूँ को यूरोप में ये जब आविशकार किया सबसे पहले तो मिलिटरी के लिए इसका उप्योग हुआ था और मिलिटरी के लिए ही ये बना था क्योंकि आर्मी के जो सेनिक हैं वो चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त रहने चाहिए जब जरूरत हो दवाएं उनको समय पर उसी टेंपरेचर की मिलनी चाहिए इसके लिए ये फुरिज आया ये हमारे लिए नहीं बना हिंदुस्तान के लिए तो इसकी कोई आवशकता नहीं और यूरोप में एक दूसरी समस्य आया आप जानते हैं कि जहां छे से आठ महीने बरफ पड़ेगी वहाँ हर चीज जरूरत की समय पर नहीं मिलेगी मान लीजए ये जो समय है ना दिसमफर जनवरी फरवरी मार्च ये सब वहां बरफ का समय है अब इस बर्फ के समय में वो चाहे कि आलू चाहिए नहीं मिलेगा टमाटर चाहिए नहीं मिलेगा बिंडी चाहिए नहीं मिलेगी गाजर चाहिए कुछ नहीं मिलेगा उनको बरफ मिलेगी खालो तो खालो नहीं तो उसको गरम करके पानी बना लो और कुछ नहीं मिलेगा तो जो कुछ नहीं मिलेगा उस समय कुछ चीजों को स्टोर करके रखने के लिए रेफरिजरेटर है जब मिल रहा है तो एकठा खरीदो और स्टोर करके इसको रखना शुरू कर दो अब गलती तो ये हो गई हम लोगों से कि हमने बिना सोचे समझे विचार किये उनकी नकल के साथ ये ले आया अपने घर में और ऐसे लोगों के घर में भी ले आया जो केमिस्ट्री बहुत अच्छे से जानते जो क्लोरो फ्लोरो कार्बन को रोज पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं उनके ही घर में फ्रिज मैं कहता हूँ प्रोफेसर साब आप ये क्या गजब कर रहे हैं आप तो जानते हैं क्या गरे हैं पत्नी नहीं मानती बच्चे नहीं मानते तो आपकी chemistry पत्नी को क्यों नहीं समझाई अभी तक तो कहते हैं समस्ती नहीं तो मैंने का फिर आप professor क्यों हो गए जो आप अपनी पत्नी को chemistry नहीं समझा सके तो बच्चों को कैसे समझाएंगे आप अपने बच्चों को नहीं समझा सके दूसरों को कैसे समझाएंगे तो मुश्किल ये है कि हम विग्यान पढ़ रहे हैं लेकिन विग्यानिक नहीं हो रहे हैं अपने जीवन में नितांत विग्यान के विरुद्द काम कर रहे हैं प्रकरती और विज्ञान के विरुद अगर कोई चीज सबसे खराब हमारे घर में है तो प्रेशर को करके बाद ये ही है रेफरिज रेटा तो मेरी विंती है कि आप इसका रखा हुआ खाना मत खाये क्योंकि वो जहर हो जाता है तो आप बुलेंगे फिर क्या करें एक नियम ब अब दूसरे पर मैं जा रहा हूँ बागवट्टी जी कहते हैं कि कोई भी खाना जो बना कोई भी खाना डाल बनी चावल बना रोटी बने के 48 मिनट के अंतर इसका उपभोग हो जाना चाहिए ये दूसरा नियम दूसरा सूत्र है कोई भी खाना बना बनने के 48 मिनट के बन गई अब 48 मिनट के अंदर खा लीजिए चावल बन गया 48 मिनट में खा लीजिए डाल बन गई 48 मिनट में खा लीजिए खीर बन गई 48 मिनट में खा लीजिए सिवाई बन गई 48 मिनट यह 48 मिनट का चक्कर क्या है 48 मिनट 40 मिनट भी नहीं पचास मिनट भी नहीं, अड़ तालीस मिनट, तो बागवट जी का जीवनी जब पढ़ा तो मुझे पता चला कि वो बहुत बड़े मैथमेटिशियन भी थे, आयरुवेट के तो चिकित सकते ही, मैथमेटिक्स के बड़े पंडित थे, तो उन्होंने जितने कैलकुलेशन किये हैं, वो सब इसी तरह के हैं, 42 मिनट, अब ये जो मिनट है, ये मैंने जोड़ा है, बागवट जी ने लिखा है, 48 पल, हमारे यहां जो होता है, पल होता है, छण होता है, प्रतिपल होता है, हमारे यहां जो समय की, नापने की डिगरियां है, वो पल है, छण है, प्रतिपल ह वगरा वगरा. ये जो मिनट का चक्कर है, ये तो यूरोप और अमेरिका से आया हुआ है. ये मिनट आपको समझता है पल समझतान है इसलिए मैंने इसमें जोड़ दिया है. हाला कि एक मिनट एक पल के बराबर नहीं है एक पल एक मिनट से थोड़ा कम है अगर बागवट जी के कैलकुलेशन में करूं तो एक मिनट का बावनवा हिस्सा एक पल है और बागवट जी कहते हैं कि लगबग भोजन बनने के पचास पल के अंदर आप उसको कंज्यूम कर लीजे तो मिनट मैंने क कैलकुलेट किये तो वो 48-47 के आसपास आता है यह कैलकुलेशन है तो जो बना हुआ भोजन है वो आप 48 मिनट में कर लीजे तो आपके लिए सबसे ज़्यादा पोशकता देने वाला है जो इसके बाद आप भोजन करें तो धीरे धीरे उसकी पोशकता कम होने लगती है अग बासी हो गया बासी शब्द है न यह बागवट जी का है साड़े तीन हजार साल पहले यह शब्द था बासी हो गया जी और वो कहते हैं यह बासी भोजन तो जानवरों के खिलाने के लिए भी नहीं है आप कैसे खा रहे हैं बागवट जी ने एक बहुत अच्छे मज़े की बात लिखिये उन्होंने का भारत देश में तीन सो पैसट दिन का जो चक्र है एक वरश का इसमें एक ही दिन ऐसा है जिस कि दिन आप ये खा सकते हैं दिया है बासी भोजन चलता है तो मैंने वो जब ध्यान दिया तो पता चला कि वो दिन हमारे देश में एक त्योहार आता है उसको मेरी मा कहती है बासोडा आप पता नहीं क्या कहते है एक ही त्योहार है अपने देश में जिस दिन हम बासी खाना ही खाते है और ये जो तियोहार है इस जो दिन पढ़ता है ये कार्तिक अगहेन पूस महा के हिसाब से इसका जो दिन पढ़ता है बागवट्टी जी का दिन भी वही पढ़ता है तब मेरे समझ में आया कि इस देश के तियोहारों के पीछे वैग्या निकता है ते होहार ऐसे ही नहीं तै हो गए इस दिन होली होगी इस दिन दिवाली होगी इस दिन यह होगा इस दिन इनके पीछे कुछ calculation है बागवटी जी का calculation है कि शरीर में तीन दोश है वह आप सब जानते हैं बात, पित और कफ इन पे आगे मैं विस्तार से बात करूँगा, यहां रेफरेंस के लिए कह रहाँ, तो वात, पित, कफ तीन दोश हैं, यह समान इस्थती में रहें, तो आदमी हमेशा निरोगी रहता है, इनकी इस्थती उपर नीचे हो, वात बढ़ गया, पित और कफ कम हो गया, वात और कफ कम हो गया, उपर नीचे हो, तभी रोगी होते हैं, तभी रोग पैदा होते हैं, तो एक दिन ऐसा आता है, 365 में से एक दिन ऐसा आता है, जिस दिन यह वात पित, कफ की इस्थती बिल्कुल ऐसी होती है, जो विचित्र लगती है, मने होनी नहीं चाहिए, ऐसी इस्थती हो ज प्रोटीन नहीं चाहिए, प्रोटीन बिल्कुल नहीं चाहिए, तो प्रोटीन सब खतम होगा तब जब खाना बहुत पुराना हो जाए, तब मेरे समझ में आया, कैसी वेग्यानिकता है, तो आप साल में एक ही दिन बासी भोजन कर सकते हैं, अब आप देखो कि एक दिन के लिए फ्रिज लगेगा साल में, तो तीन सो चौसट दिन की विजली क्यों खर्च करना उसके, और तीन सो चौसट दिन का इतना स्थान क्यों घेर के रखना, चिन्नई में बहुत महंगा है स्थान, एक स्क्वेर फुट का क्या भाव है, तीन हजार, तो फ्रिज अगर रखा है मालो पांस साथ स्क्वेर फिट में, तो तीन हजार में पांच का गुणा कर लो, पंद्रे हजार रुपए रोज का खर्चा, एक तो दे दिया फ्रिज खरीदने में, और ये जिन्दगी भर इतना इस्थान घेर कर खड़ा है, जो इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो कितना घ घाटे का सौदा है, तो इस घाटे के सौदे को अपने जीवन में मत लाइए, मेरी विंती है कि जिनोंने फ्रिज नहीं खरीदा है, वो ना खरीदें, जिनोंने खरीद लिया है, वो धीरे धीरे उसका उपयोग कम करें, एक दिन थोड़ा ऐसा आए, कि उपयोग उसका सरदी कम हो रही है, गर्मी बढ़ रही है, सरदी कम होने में और गर्मी बढ़ाने में, जिन गैसों का सबसे बड़ा योगदान है, वो यही गैसे हैं, CFC1, CFC2, CFC3, CFC12. तो सारे दुनिया के देश परेशान है कि क्या करें क्या करें अभी इंडोनेशिया के बाली द्वीप में है साथ दिन का सम्मिलन हुआ अमेरिका जर्मनी भारत जैसे 156 देशों के राश्रुपती प्रधान मंतुरी साथ दिन जख मार रहे थे यही बात के लिए कि भई CFC का प्रोड़क्शन कम कैसे किया जाए तो इसमें थोड़ा आप भी सहकार कर दीजे यह प्रोड़क्शन कम होने के लिए फ्रीज की जरूरत बंद करने की है तो यह प्रोड़क्शन कम होगा तो इसलिए मैंने कल आप से कहा था कि फ्रीज का भी खाना ना खाएं समय का ध्यान रखें ये बात हमेशा याद रखें कि बना हुआ खाना अड़तालीस मिनिट के अंदर खा लेना चाहिए अब ये अड़तालीस मिनिट का जो कैलकुलेशन है कल मैं इस पर आप से और ज़्यादा विस्तार से बात करूँगा क्योंकि एक सूत्र कल आएगा आज बस इतनी सी बात और एक तीसरी बात जो मैंने कल आप से शुरू की थी माइक्रोवेव ओवन माइक्रोवेव ओवन भी कुछ इसी तरह का किस्सा है इसमें भी टेम्परेचर को आप कंट्रोल करते है और माइक्रोवेव ओवन में कोई भी चीज आप जब रखते हैं गरम करने के लिए तो वो चीज का एक हिस्सा गरम होता है पूरा नहीं होता गरम होने के लिए हमारी जो कलपना है वो चारों तरफ से एक साथ एक जैसा टेम्परेचर आए वो पानी ही कर सकता और कोई चीज नहीं है दुनिया पानी गरम करके उसमें कोई चीज डाले तो सही गरम होती है और माइक्रोवेव ओवन में पानी का कोई काम ने और ये माइक्रोवेव ओवन भी यूरोप और अमेरिका के लिए है क्योंकि वहाँ बहुत ठंडी है आपके लिए नहीं है क्योंकि यहाँ तो बहुत गर में तो अब हमारे घर में क्या हुआ है वो मैं विनमरता पूरवकाब से कहता हूँ आपने कुछ चीजों को स्टेटस सिंबल बना रखा है वो बदल दीजे ये स्टेटस सिंबल नहीं है ये मजबूरी की चीज़े है कहते हैं न मजबूरी में हमने ये किया मजबूरी में हमने ये किया तो आप मान लीजे कि मजबूरी में फ्रिज लाया मजबूरी में माइक्रोवेव ओवन लाया मजबूरी में प्रशर कुकर लाया ये कोई छाती ठोक के बताने की बात नहीं है कि मेरे घर में फ्रिज है या मेरे घर में माइक्रोवेव ओवन है या मेरे घर में आप इसको शरम से बताईए कि मैं क्या बताऊं मेरी मजबूरी थी उस दिन दिमाग कुछ फिर गया था मेरा विवेक शून ने हो गया था तो मैंने मेरे खुन पसिने की कमाई बर्बाद कर दी और ये ले आया तो ये इस तरह से कहना जब शुरू करेंगे तो थोड़े दिन में आपकी भावना अपने आप बदल जाएगी और ये चीज़ें आपके बाहर निकल जाएगी ये जो 48 मिनिट का कैलकुलेशन है ये जहन दर्शन में भी है आप में से कोई भी जहन समाज के लोग होंगे तो मेरी बात आपको बहुत जल्दी समझ में आएगी जितने भी जहन सादू संत है उनके मुह से आप यही सुनेंगे पानी में 48 मिनिट के बाद जीवराशी पैदा हो जाती है और वो जीवराशी फिर बढ़ती ही चली जाती है करोडों से अर्बों अर्बों से खर्बों में चली जाती है तो ऐसा पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि जीवत्या होती है और उसका पाप लगता है तो जैन दर्शन ने इसको अहिंसा के साथ जोड़ा है और बागवट जी ने इसको स्वास्त के साथ जोड़ा है मूल बात एक ही है शायद जैन दर्शन में अहिंसा से इसको इसलिए जोड़ा होगा कि धर्म से जाएगा जोड़कर तो जल्दी समझ में आएगा बागवट जी ने इसको शरीर स्वास्त से जोड़ा है तो थोड़ा देर में समझ में आता है क्योंकि हमारा चित और मन धर्म के प्रती थोड़ा आकरशित है क्योंकि हमारे डी ने में ऐसा है बारत का जो डी ने है वो ऐसा ही है जिसमें धर्म की बात करो तो तुरंट समझ में आए विज्ञान थोड़ा पीछे से आता है इसलिए इस देश में धर्मिक लोगों की पूझा होती है वैग्यानिकों को कोई पूचता पूचता नहीं है वो ऐसे ही विचारे घूमते रहते हैं कभी आप जैसे लोग उनको माला वाला डालने तो ठीक हो गया वरना इस देश के वैग्यानिक कहां मरते हैं कहां ख़कते हैं कौन जानता है कौन पूचता है लेकिन साधू, सन्यासी, महात्मा इतने पूझे जाते हैं इस देश में जिनके पीछे आप कुछ नहीं जानते हैं उनका इतिहास, उनका भूगोल तो भी आप उनके चरणों में लोटते रहते हैं वो आपके DNA का दोष है मेरे DNA का दोष है, आपके DNA का दोष है क्योंकि DNA है साहे इस देश में कभी मौका मिला तो इस पर बात करूँगा कि गरम देशों का DNA और ठंडे देशों का DNA बिलकुल अलग होता है ये जो यूरोप और अमेरिका में रहने वाले लोग है ना इनका जो DNA है और हमारा जो हम भारत, पाकिस्तान, बंगला देश में रहने हैं इनका बिलकुल डिफरेंट है जो दुनिया के गरम देश है, सारे धर्म यहीं से निकले आपको मालूम है इसायत यहीं से निकली पूर्व से ही निकली, इसलाम भी पूर्व से निकला हमारा हिंदु धर्म जिसको सनातन मानते हैं यह भी पूर्व से निकला पश्चिम से कोई धर्म आज तक निकला ही नहीं इसायत निकलने का इस्थान बेथलम है ना बेथलम इसराइल वो पूर्व में है इसायत के बाद इसलाम के निकलने का इस्थान वो भी वही है बेथलम में वो एक ही इस्थान के लिए मर रहा है कि ये मेरा कि ये तेरा और लड़ाई साथ साल से चल रही है और वो 10 स्क्वेर फिट की जगे है बस हाँ 10 स्क्वेर फिट की जगे में 33 करोड मर गए और छोड़ना नहीं चाहते यह मैं ले लूं कि यह तू ले ले यह फिलिस्तिन का कि यह इसराइल का तो यह फिलिस्तिन और इसराइल यूरोप में नहीं है एशिया में है और एशिया दुनिया के पूर्व में है तो सारे धर्म पूर्व से ही निकले हैं क्योंकि पूर्व का DNA कुछ इस तरह का है पश्चिम से धर्म निकला नहीं कोई क्योंकि DNA दूसरे तरह का है तो ये DNA का दोश है हम धर्म को मानते हैं इसलिए शायद जैन शास्त् पर पक्का होगा इसलिए ये अड़ालीस मिनुट याद रखें सम्माताएं बहने और भाई याद रखें भोजन पका तो अड़ालीस मिनुट में हो ही जाना खा ही लेना इसलिए शायद पुरानी परंपडा हमारे देश में है गरम खाना खाओ माने वो 40 मिनट के पहले हो गरम-गरम रोटी बना के खिलाओ या गरम-गरम रोटी खाओ आपको शायद मालुम नहीं है आप मैं से जो यूरोप और अमेरिका ज्यादा घूमते हैं वो इसका अंदाजा लगाएंगे कि गरम रोटी का महत तो क्या है क्योंकि यूरोप में नहीं मिलती अमेरिका में नहीं मिलती दुनिया के 56 देशों में गरम रोटी नहीं मिलती क्योंकि उसको बनाना नहीं जानता कोई दुनिया की आवादी 600 करोड है 600 करोड आवादी में 300 करोड महिलाए 300 करोड पुरुशगर मान ले तो 300 करोड महिलाओं में लगबग 200 करोड महिलाए नहीं जानती कि गरम रोटी कैसे बनती है उनके पास गेहूं का आटा है गेहु है गेहु का आटा भी है क्योंकि यूरोप के कई देशों में गेहु है अमेरिका में गेहु पैदा होता है कनाडा में भी गेहु पैदा होता है गेहु ठंडी की फसल है तो ठंडे देशों में होता है तो गेहूं है, गेहूं का आटा भी है, रोटी बनाना नहीं आता। क्यों कोई युनिवरसिटी नहीं है वहाँ जो सिखाए इसको। कोई कॉलेज नहीं है जो सिखाए इसको। तो युनिवरसिटी कॉलेज नहीं है और कोई मा नहीं है जो अपनी बेटी को सिखाए क्योंकि मा को नहीं आता तो बेटी को क्या सिखाए और हजारों लाखों सालों से वहाँ ये चक्कर चल रहा रोटी बनाना नहीं आता. किसी European और American व्यक्ति के बारे में अभी एक छोटा सा किस्सा बताता हूँ थोड़े दिन पहले हमारे पास एक दमपत्ती आए Finland से एक पती और एक पत्ती दोनों आए उन्होंने का मुझे भारत का गाउं देखना है तो हमने एक गाउं में भेज दिया संयोक से जिस गाउं में गए वहाँ शादी थी तो हमने का उसमें भी आप शामिल हो जाएं तो भारत क्या है आपको जादा अच्छे से समझ में आएगा तो वो शादी में जब शामिल हुए तो रोटियां बना रहे थे कोई पूरी बना रहे तो गाउं में तो आप जानते हैं नौकर नहीं बनाते हैं सब गाउं एकठा होके बनाता है जिसके घर में शादी है उसके घर में दूसरे घर के लोग आ जाते हैं दूसरे घर का चूला बंद हो जाता है सब एक ही घर में खाते हैं तो सब महिलाएं बना रही थी, तो उस फिनिश दमपत्ती ने पूछा, ये सब कितना पैसा लेंगी, तो उनको कहा ये पैसा वैसा नहीं लेने वाले, तो ये कैसे हो सकता है, तो हमने का ये है, क्योंकि भारत कोपरेशन पर चलता है, कॉमपुटीशन से नहीं चलता है, ये द रही है, 100% गोल, उसकी जिन्दगी में ये कलपना नहीं है, कि 100% गोल चीज कोई हाथ से बन सकती है, वो कहती है, उसने कभी सोचा था भारत के बारे में, कि मशीन से बनाते होंगे रोटी, और वो कहने है, ये हाथ से बनाते होंगे 100% गोल, तो उसका जितना कैमरे में रील उसने सब उसी पे खर्च कर दी गोल रोटी बना के देखने में उसके आपको मैंने ये उधारन इसलिए दिया कि उनके लिए ये अजूबा है उनको लगता है कि कोई महिला ये कर पाए और मैंने जब वो जा रहे थे तो पूछा आपको भारत में कौन सी चीज सबसे अच्छी है दस बारे साल की बहन भी आसानी से बना सकती है इसका मतलब है कि रोटी ताजा और गरम ये भारत में ही संभव है दुनिया के दूसरे देशों को नसीब नहीं है तो आप समझ लीजिए कि आपके पास कितनी वैलियोविल चीज है गरम रोटी और उसको आप छोड़कर ठं कि कोई बनाता नहीं और जानते भी नहीं वहाँ तो विचारे तीन-तीन महिने पुरानी रोटी खाते हैं जिसको डबल रोटी कहते है पाउरोटी कहते हैं मैं एक सिंपल कैलकुलेशन किया था कि पाउरोटी बनने के बाद और खाने तक तिए 90 दिन निकल जाते हैं अमेरिक बनता फिर वो आटा ट्रक में भर भर के फिर वहाँ जाता है फिर जाकर उससे डबल रोटी बनती है फिर वो वहाँ से बनकर कहीं और जाती है फिर ऐसी चक्कर में 90 दिन निकल जाते हैं हमारे आयुरवेद शास्त्र में बागवट जी कहते हैं कि आटे को जितना ताजा इस्त कि 15 दिन से ज़्यादा पुराना कभी भी मत खाना 15 दिन maximum वो भी गेहूं के लिए ये चना और मक्की और जुवारी इसके लिए तो साथी दिन कहा होना साथ दिन से ज़्यादा पुराना नहीं खा सकते क्योंकि वो इक किस्सा है उसकी micronutrient capacity लगातार कम होती चली जाती है तो अब आप बोलेंगे जी ताजा आटा कहां से लाएं चक्की है जिन्दा बहर हिंदुस्तान में हजारों लाखों वर्षों से आटा ताजा बनाकर रोटी बनाने की परंपरा है कि नहीं जो माता हैं यहां बुजर्ग हैं इन्होंने अपना गाउं देखा होगा अपने गाउं के घर की चक्की देखी होगी यह चक्की पर मैंने थोड़ा रिसर्च किया कि यह क्या अधभुत चीज बनाई है हमारे रिशी मुनियों ने यह दुनिया की ऐसी अधभुत मशीन है जो आपको ताजा आटा तो देती ही है आपके शरीर की स्वास्थ के लिए और आपके अंदर की माश पेशियों को हमेशा फ्लक्सिबल रखती है और हमारे घरों में यह जो चक्की चलाने का काम माताएं करती रही है मैंने इन माताओं पर एक छोटा सा रिसर्च अभी पीछले साल कूरा किया मेरे एक दोस्त है आईरुवेद के चिकितसक है उनके साथ मिलकर वो गाओं में रहते हैं तो मैंने का आप गाओं की कुछ महिलाओं पर अध्यन करिए कि जो चक्की चलाने वाली माताओं के पेरों में दर्द नहीं है चक्की चलाने वाली माताओं को कभी भी कंधा नहीं दुख रहा है गर्दन नहीं दुख रही है नीद अच्छी आ रही है डाइबिटीज नहीं है हर्पर टेंशन नहीं है ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ा है 48-50 बीमारियां नहीं है और जो माता है पिसा हुआ आटा ला रही है कैप्टन कुक ITC का उनके घरों में डाइबिटीस भी है अर्थराइटीस भी है हाइपरटेंशन भी है ये भी है वो तो मैंने वो वैदी जी को कहा कि आप क्या मानते हैं ये जो चक्की चलाने वाली माता है ये ऐसा क्या विशेश काम कर रही है तो उन्होंने मुझे समझाया वो मेरे भी समझ में आया आपको भी समझाया हम जब चक्की चलाते हैं तो एक दिन चला के देखिए जिसको गर्भाशे कहते है ये गर्भाशे आपके पेट के बिलकुल बीचों बीच हिस्से में चक्की चलाते समय सबसे ज़्यादा जोर वहीं है और गर्भाशे के बारे में आयुरुवेद के सारे रिसर्च और आधुनिक विग्यान के सारे रिसर्च ये कहते हैं कि ये इलास्टिसिटी एक शब्द होता है अंग्रेजी में, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी का मतलब जब चीज की जरूरत पड़े तो उसको तान देना, जब जरूरत पड़े तो उसको संकुचित कर दे, ये हमारे गर्भाशे का सबसे बड़ा गुण है, इसी गुण के कारण बच्चे का जन्म होता है, और ये गुण को बनाए रखने में सबसे बड़ी भूमिका है हलन चलन, वहां आसपास माश पेशिया, उनका हलन चलन रहे, तो ये हलन चलन सबसे अच्छे तरीके से, मैंने खुछ चला के देखा चक्की, ये सबसे ज़्यादा पेट के हिस्से मे नहीं होता है, तब मेरे समझ में आया कि जो माताएं नियमित रूप से चक्की चला रही है, उनको सिजेरियन डिलीवरी नहीं हो रही है, क्योंकि गरभाशे की इलास्रिसिटी मेंटेन है, तो आसानी से बच्चा बाहर आ रहा है, बिना किसी ऑपरेशन के, तब मुझे ध्य जान आया कि हमारी जो पुरानी माताएं हैं, उनके आठाट ददस बच्चे होते थे, कभी सुना नहीं कि सिजेरियन, वो दाई आती थी गाओं की, जो MBBS नहीं है, MD नहीं है, MS नहीं है, और बच्चे करा के चली जाती थी, ऐसे ही जैसे दाल पका के कोई चला गया, या आत को जब ध्यान दिया तम मेरे मन में आया कि इसको थोड़ा और बड़ा रिसर्च करना चाहिए, तो इसी चिन्नई में मेरे एक मित्र है, उनकी पत्नी और वो मिलके 15-16 साल से इसी विशह पे काम कर रहे है, कि बच्चे को बिना किसी डॉक्टर की मदद के या सीजर ऑपर बाहर कैसे लाया जाए, तो उनका 15-16 साल का रिसर्च ये कहता है, कि ये सिर्फ चक्की की मदद से ही हो सकता है, और आयूरवेद तो यहां तक कहता है, कि मा का गर्ब, सातवे महीने तक चक्की चलाने की अनुमती देता है, मा को साथवे महीने तक चक्की चलवाई जा सकती है आठवे महीने में नहीं फिर उसको बंद कर देना अच्छा है और उतने साथ महीने की चक्की आपके लिए परियाप्त है कि वो बच्चा बिना सीजर के हो और जो बच्चे बिना सीजर के हैं उनके जीवन को आप देख लें और जो सिजेरियन है उनके जीवन को देख लें जमीन आस्मान का अंतर है सीजर बच्चे जादा बीमार हैं समय समय पे बीमारिया हैं जो बिना सीजर है वो सब स्वस्थ हैं दुरुस्थ हैं तंदुरुस्थ हैं ब्रेन का डवलप्मेंट भी उनका अच्छा है, लॉजिक को डवलप करने की कैपिसिटी, कल्पना शीलता उनमें दूसरे बच्चों से ज़्यादा है. तो बागवट जी का सूत्र है, कि खाना बना तो 48 मिनट में खाएं, और खाना बनाने वाली जो वस्तुएं हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण है आटा, गेहूं का आटा, 15 दिन से ज़्यादा पुराना ना खाएं, जवारी, बाजरी और मक्की का आटा, 7 दिन से पुराना खाएं, और वो ये कहते हैं कि रोज का हो तो सबसे अच्छा, सुबह बनाएं और शाम को आटा इस्तेमाल हो जाए तो वो सबसे अच्छा, ज़्यादा दिन पुराना ना हो, तो अब आप इसको अपने जीवन में कैसे उतारेंगे इस सूत्र को, अगर संभव हो तो एक एक कम करने में बहुत मदद करेगी चक्की, अगर आपको एक्स्ट्रा वेट है और आप उसको लूज करना चाहते हैं, तो पंद्रे मिनट सुबह चक्की चलाया परियाप्त है, पंद्रे मिनट सुबह अगर आपने चलाया, तीन महीने बाद आप देखना, बारे से तेरे किलो बजन कम होगा आपका, सिर्फ पंद्रे मिनट की चक्की, रामदेव जी चक्की चलवाते हैं कि नहीं, आप चलाते हैं कि नहीं, लेकिन वो चक्की चलाते हैं जिसमें कुछ होता ही नहीं है, ऐसे ऐसे चलवाते हैं कि नहीं, तो असलियत में ही चला लो, कुछ तो आटा तो मिलेगा कम से कम आटा तो निकलेगा बाई प्रोड्क यहां तो कुछ निकल ही नहीं रहा है बस ऐसे ऐसे चला अब आप बोलेगे जी चक्की कहां मिलेगी चक्की अभी भी मिल रही है यहीं चिन्नई में मिलेगी पत्थर बानाने वाले बहुत लोग इस देश में हैं जो अभी भी यह काम कर रहें लेकिन वो रो रहे हैं कि राजी बैए कोई खरीदता नहीं हम क्या करें हमारा सिल बटता भी कोई खरीदता नहीं चक्की भी कोई तो मैंने संकल्प लिया है कि मैं विकवाऊंगा आपकी चक्की हाँ और मैं उनका फोकट का मार्केटिंग मैनेजर हूँ वो मुझे कुछ एक पैसा नहीं देते लेकिन मैं उनके लिए मार्केट बनाने के काम में लगा हुआ हूँ यह मार्केट बनाने में भागवट्टी जी की बड़ी मदद मिल रही है तो आप चाहें तो एक चक्की ले लीजे बहुत महंगी नहीं आती सस्ती है 15 मिनट आप भी चलाएं महिलाएं भी चला सकते हैं पुरुष भी चला सकते हैं इसमें ऐसा कुछ बेदवाव नहीं है कि पुरुष ना चलाएं महिलाएं चलाएं महिला चलाएं तो उनको थोड़ा एक्स्ट्रा गेन है एक्स्ट्रा गेन माने आपको जो एक्स्ट्रा ओर्गन है बॉड़ी में यूट्रस वो पुरुष को नहीं है इसको मदद मिलेगी आपको flexible बनाए रहे और मैं आपको एक बहुत गहरी बात कहने आया वो माताओं बहनों को विशेश रूप से उम्र के एक पड़ाओ में जब आप 45 वर्ष के आसपास हो जाएंगी तब आपको गरभाश है के बहुत सारे complication शुरू होंगे सबसे बड़ा complication तो यहीं से शुरू होगा कि आपको menopause period शुरू होगा menesis cycle आपकी बंद होगी menopause period शुरू होगा और उस period में जितने complication हो सकते हैं वो बच्चे के जनम के समय भी नहीं होते कभी और कई complication तो ऐसे जिनको कोई मा समझ भी नहीं पाती कि यह क्या हो रहा है मेरे साथ अचानक से पसीना आएगा पूरा शरीर पसीने से भर जाएगा फिर थोड़ी देर में ठंड लगना शुरू हो जाएगी फिर थोड़ी देर में तम तमा जाएगा चेहरा एकदम गर्मी, flashes समझ में नहीं आता किसी मा को कि अभी थोड़ी देर पहले पसीना था अभी इतनी गर्मी आ गई और अभी इतनी ठंडी लगने लगी इतने variation होते हैं minute minute में variation होते है मन आपका इतना depression में चला जाएगा इतना अवसाद में चला जाएगा कि दुनिया बिलकुल बेकार है इसमें क्या करना जिन्दा रहके ये depression तनाव मन में होगा अवसाद मन में होगा और ऐसे ऐसे complications बनते जाएगे कारण उसका एकी है कि कुछ hormones आपके शरीर में बनना बंद हो जाएगे वो आपके लिए बहुत जरूरी है अब hormones बनेंगे ही नहीं तो फिर मुश्किल है ये सब आती है तो भगवान की व्यवस्था ऐसी है 45-50 साल की उमर में हर माँ को दूसरा जनम लेना पड़ता है ऐसा कहा जाता है तो ये जो दूसरे जनम की समस्याएं है इनको जिन्दगी में खतम तो नहीं किया जा सकता लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि इनको कंट्रोल करके रखा जा सकता है अब मैं तीसरे सूत्र पे आ रहा हूँ तीसरा सूत्र विशेश रूप से माताओं बेहनों के लिए वो कह रहे है कि माताओं और बेहनों की मासिक धर्म बंद होने के बाद की जो अवस्था है इसमें पर्मनेंट कोई क्योर नहीं है क्योंकि जो हार्मोन बंद हो गए वो तो होई गए उनको बाहर से भी नहीं डाला जा सकता लेकिन बागवटी जी ये कहते हैं कि उसको कंट्रोल करके रखा जा सकता तो वो कहते हैं कंट्रोल करके रखने में मा के रसोई घर के जो उपकरण है उपकरण instruments इनकी मदद आप ले सकते हैं तो रसोई घर का उपकरण सबसे अच्छा मैंने का चक्की इसकी मदद ले सकते हैं और दूसरा एक उपकरण और है रसोई घर में सिल बटा मसाला फीसने वाला जो अगर आप मैंने सिल बटा चला के देखा तो इस सिल बटे को चलाने में भी सबसे ज़्यादा जोर पेट पे ही आता है चक्की चलाने में भी सबसे ज़्यादा जोर पेट पे आ रहा है तो रिशी मुनियों ने ये चक्की का आविशकार जब किया होगा और सिल्वट्टे का विश्कार किया होगा तो किसी मा को ध्यान में रखकर ही किया होगा यह पक्का है अब नियमित रूप से आप सिल्वट्टा चला रहे हैं और चक्की चला रहे हैं तो यूट्रस के आसपास की जो माशपेशिया है वो हमेशा नरम और मुला आपा बढ़ेगा एक HRT टेक्निक है हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी ज्यादातर माता हैं उसमें जाती हैं 45-50 साल की उमर में हाथ जोड़कर विंती है कि कभी न जाए और अगर आप गए उसमें तो आपके वजन को कोई भी दुनिया का भगवान नहीं बचा सकता बढ़ रहेगा ही क्योंकि हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी में जो मेडिसन है वो सब मेद बढ़ाने वाली है मेद माने शरीर में एक्स्ट्रा वेट बढ़ाने वाली है तो आप अगर HRT से बचना चाहते हैं और दवा नहीं खाना चाहते हैं तो पंद्रे मिनट की चलाईए न उस समय शायद लोगों का शरीर भी इतना मजबूत था तंदुरुस्ती भी इतनी अच्छी थी घी दूद भी अच्छा खाने को मिलता था तो एक एक दो दो घंटे चला सकते थे आज के समय को ध्यान में रखते हुए 15 से 20 मिनिट भी आपने चलाया या तो सिलबटा या तो चक्की तो जिन्दगी आपकी एकदम सुरक्षित और निरोगी रहने वाली है तो विज्ञान के साथ रसोई सबसे ज़्यादा इस देश में जुड़ा हुआ है तो तीन सूत्र अभी तक मैंने आपको बागवट जी के बता दिये और इन तीन सूत्रों में एक छोटी सी जा दूंकरी और कि आप पुरुष भी चाहें तो जिनको पेट अगर बढ़ा हुआ है और आप चाहते हैं कि यह कम हो तो आप भी पंदर मिनट चक्की चला सकते हैं तो सिल्व ट्टे पर चटनी बना सकते हैं, अगर आपकी चटनी तो बनेगी ही और आटा तो पिसेगा ही, तो आपको किसी भी जिमनेजियम की मदद से नहीं जाएगा मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ स्टाम पेपर पर आप लिखवा लिजे मुझसे हजार रुपए का हो या लाख रुपए का स्टाम पेपर दुनिया का हर एक डॉक्टर इस बात से सहमत है वो बोलता नहीं बात अलग है कि जिमनेजियम में जाकर कभी भी किसी का पेट अंदर जाता नहीं और थोड़े दिन के लिए गया और आपने जाना बंद किया तो ज़्यादा बाहर आता है क्योंकि जिमनेजियम की जो एकसरसाइजिस है और वहाँ जो एक्सरसाइजर रखा है मशीन वो आप से मेल नहीं खाती आप पता है क्या मेल नहीं खाती जिमनेजियम की सभी मशीन है ज्यादा स्पीड वाली है और चक्की और सिल्बटा ये स्पीड कम है धीरे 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 हमारी जो तासीर है वो कम स्पीड वाले उपकरणों के साथ ज़ादा है क्योंकि हम गरम देश में रहते हैं गरम देश के लोगों में आप जानते हैं स्वाभविक रूप से वायू का प्रकोब ज़ादा होता है शरीर में ये कल मैं और इस विस्तार से बात करूँगा वायू माने वात पित और कफ शरीर में तीनों है गरम देश के लोगों में वायू का प्रकोब स्वाभविक रूप से ज़ादा होता है अब वायू का प्रकोब ज़ादा है तो हर चीज ऐसी करनी चाहिए जो धीमे हो ज़ादा तेज करेंगे तो वायू और बढ़ेगी इसलिए भारत में ये कहा गया है कि डांस करना है तो धीमे धीमे करो इसलिए यहाँ के जो डांस है ना उनके स्टेप्स जैसे भरतनाट्यम जैसे कत्थक, कत्कली, ओडिसी, कुचिपुडी ये सब डांस के स्टेप्स आप देखो स्लो है, स्लो और यूरोप में बिलकुल उल्टा है, ठंड बहुत है, ज़्यादा ठंड के देशों में क्या होगा कि वायू बिलकुल उल्टी स्थिती में होती है, बहुत ही कम होती है शरीम और पित और कफ बहुत बढ़े हुए होते तो वायू बढ़ानी है उनको पित और कफ को समान रखने के लिए तो हर चीज वो फास्ट करेंगे उनके डांसेस बहुत फास्ट होंगे आप देखो रशियन बहले होता है न क्या फास्ट स्टेप्स वो करते क्योंकि वो उनके लिए आवश्यक है नहीं करेंगे तो मर जाएंगे तो उनका डांस फास्ट होगा हमारा स्लो होगा उनकी हर चीज की स्पीड फास्ट होगी हमारी स्लो होगी इसलिए हमने चक्की बनाई सिल्वट्टा बनाया बैल गाड़ी बनाई क्योंकि हर चीज हमें slow चाहिए बात हमारा बढ़े नहीं speed से बात वढ़ता है ध्यान रखिए इस बात को बैल गाड़ी क्या है पईया ही तो है मुख्य क्या है पईया है ना तो पईये का invention सबसे पहले भारत में हुआ दुनिया में लेकिन हमने वो बैल गाड़ी में लगाया हवाई जाज में नहीं लगाया हम भी चाहते तो हवाई जाज का पईया बना सकते थे जिसने सबसे पहला पईया बाया है दुनिया में वो हवाई जाज का भी बना सकता था लेकिन जरूरत नहीं अपने को, अपने को जरूरत बैल गाड़ी की ही है, क्योंकि ये स्लो है, स्लो इसलिए कि बैल जो खीच रहा है, उसके शरीर को वायू का प्रकॉप ना बढ़े हमारे याँ मनुष्य के लिए जितना सोचा गया बैल के लिए भी उतना ही सोचा गया क्योंकि बैल और मनुष्य बराबर है हमारे याँ, अलग नहीं है, हिस्सा है हमारा, परिवार का हिस्सा तो बैल जब बैल गाड़ी को खींचे, अगर गाड़ी फास्ट है, तो बैल को फास्ट दोड़ना पड़ेगा, तो बैल की वायू बढ़ेगी, और वायू बढ़ने से मृत्यू जल्दी होती है, तो बैल ज्यादा दिन तक जीवित रहे, आपका काम करे, इसलिए बैल होंगे न पर मिनुट जिसको आप एक डूब आर पी एम रोटेशन स्पर मिन जितने झाधा ऐंगे स्मेद उतनी होगी तो रोटेशन जाधा करने के लिए छोटे पहिये ही चाहिए इसलिए हवाई जाज में छोटे पहिये हैं हमको इस पीट जादा करनी ही नहीं है क्योंकि वात बढ़ाना नहीं है अपने शरीर का इसलिए हमने बैल गाड़ी का बड़ा पईया बनाया अब हमने बैल गाड़ी बनाई तो पिछड़े नहीं है और उन्होंने हवाई जाज का पईया बनाया तो अगड़े नहीं है उन्होंने अपनी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया हमने हमारी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया वो जो कहते हैं न, invention is the mother of necessity हमारी जरूरत थी कि वात हम कम रखें अपने शरीर में और जानवरों के शरीर में क्योंकि गरम देशों में वात वैसे ही बहुत बढ़चा है तो इसको कम रखने के लिए इसलिए सिल बटा है धीरे धीरे चलता है और वो जो आपके घर में है मसाला पीसने वाली मशीन मिक्सी एकदम फास्ट ये यूरोप के लिए है आपके लिए नहीं है हमारा तो वो धीरे धीरे वाला ही अच्छा है चक्की धीरे धीरे चलती है यूरोप से आई हुई चक्की बिजली की जो है न एकदम फास्ट चलती है अब मैं जो एक बात कहना चाहता हूँ जो चार साल से पास साल से हम कर रहे हमारा एक केंदर है भीलवाड़ा वहां हम चक्की चलाते है भीलवाड़ा केंदर हमारा भारत का सबसे अच्छा केंदर है आज की तारीक में आगे और कोई बन जाए चेन नहीं में तो शाहिद बगवान सुन लेगा भीलवाडा केंद्र में आप में से कोई भी राजिस्थानी हो तो हमारा केंद्र जरूर देखने जाए भीलवाडा में नागोरी गार्डन है वहाँ पर हमारा केंद्र चलता है उसका नाम है स्वानन्द हमारे सभी केंद्रों का नाम स्वानन्द है हमारा brand name स्वानन तो उसके इंदर में हम चक्की चलाते हैं चक्की चलाकर गेहूं का आटा बनाते हैं जवारी का आटा और बाजरी का आटा सब तरह के आटे और वो आटा भीलवडा के सौ परिवार सवासो परिवार के लोग नियमित रूप से लेके जाते हैं और खाते हैं वो सौ सवासो परिवारों का सारा डाटा बेस हमने बनाया है अब वो सौ सवासो परिवारों को चार साल चक्की का आटा खिला-खिला के हम पूछते रहते हैं बई क्या हो रहा है तो कहते हैं एसिडिटी खतम हो गई और क्या हो रहा है कहते हैं जी गुटने का दर्द कम हो गया और क्या हो रहा है नीद अच्छी आ रही है और क्या हो रहा है पित्त की बीमारियां कम हो गई है और क्या हो रहा है वो कहते हैं जी blood pressure भी कम हो रहा है तो ऐसी 28-30 बीमारियों पर हमारी नजर है और 4 साल में हर बीमारी के बारे में वो कह रहे हैं कम हो रही है कम हो रही है मैंने का कुछ बढ़ रहा है तो उन्होंने का आनंद बढ़ रहा है सुख बढ़ रहा है खुशी बढ़ रही है क्या बस वो चक्की का आटा खा रहे हैं और कुछ ले फिर मैंने कहा कि आप माताएं जो लेके जाती है आटा मैं पूछा आप बताओ जी आपका observation क्या है तो उनका ये जो चक्की का आटा इसकी रोटी इतनी नरम होती है और वो जो बाजार का आटा लाते हैं उसकी रोटी थोड़ी ही देर में कड़क होती है और वो कहते हैं कि हमारे घर के लोग जब से ये चक्की का आटा या दो रोटी जादा भी खाते हैं तो शिकायत नहीं करते हैं, और ये बाजार के आटे की एक रोटी भी जादा खाई, तो पेट में गैस बनना शुरू हो जाती है, माता हैं ये कहती है, माता हैं ये कहती हैं, बच्चे भी उनकी रोटी पसंद से खाते हैं, घर के लोग भी अच्छे से खाते हैं, अब वो ये क सोचा कि ये रास्ता तो गड़बड है अगर हम ऐसे केंद्र बनाते जाएं तो ये रास्ता तो गड़बड है अच्छा ये है कि हर घेर में ये केंद्र हो जाएं इसमें तो अंत में हम कहां फस जाएंगे जगे-जगे केंद्र बना के हम तो फस नहीं वाले हैं कि भाई अब ह गर में ये चक्की से आठा बना लो, आप भी स्वस्त रहेंगे, घर भी स्वस्त रहेंगे, तो वो ही मेरी आपको विनंती है, कि घर में चक्की वापस लाइए, और सिल बटा भी वापस लाइए, मसाला पीसना है तो उस पर पीस ये, आपको चटनी बनानी है तो उस पर बाद भी अच्छा होगा और उसके जो सुक्षुम पोशक्तत्व हैं वो भी अच्छे रहें और एक छोटी सी आखरी बात आज के लिए समय हो गया आखरी बाद यह है मैं आपको विनम्रता पूर्वक जो कहना आया वो यह कि आपके रसोई में पिछले 20-25 वर्षों में जो ब बदलाओ है रसोई बीमारियों का कारण नहीं है रसोई तो बागबटी जी कहते हैं दुनिया का सबसे पवित्र स्थान सबसे पवित्र स्थान लेकिन उसमें बदलाओ आ गया बदलाओ क्या आया पहले चक्की होती थी सिल्बटा होता था अब मिक्सी आ गई या तो हमने को ये सब बदलाओं ने हमको बीमार बनाया माताओं को तो ज़्यादा बीमार बनाया मैंने पिछले 20 साल की जितनी रिसर्चिज है रसोई घर से जुड़ी हुई इन सब को ध्यान से देखा तो पता चला कि हमने विकास के नाम पर अपने ही घर को बीमार बनाने की क्रिया शुरू की है और रसोई घर में जितनी चीज़े हैं उन्होंने महिलाओं का शरीर श्रम घटाया जैसे वाशिंग मशीन आ गई इसने आपका शरीर श्रम घटा दिया चक्की आ गई उसने बजली की चक्की आई उसने आपका शरीर श्रम घटाया सिल्बटे का शरीर श्रम आपका घटा मिक्सी के आने से हर जो चीज़ आई है ओवन आया आपके हाँ माइक्रोवेव ओवन आया फिर ये फ्रिजा इसने आपका शरीर श्रम घटाया और शरीर श्रम घटाने के लिए नहीं है बागबटी जी कहते हैं कि शरीर श्रम घटाने की एक ही उमर है साथ के बाद जब आप साथ के हो गए तब आप शरीर श्रम कम करते जाए साथ साल तक तो शरीर श्रम कम करने की जरूरत नहीं 18 से लेकर 60 साल तक शरीर श्रम चाहिए ही, शरीर श्रम चाहिए, तो थोड़ा थोड़ा श्रम आप करते रहें, अब तो हमने पोचा लगाने वाला भी मशीन ले आया, जाडू लगाने वाला भी मशीन ले आया, रोटी बनाने वाला भी मशीन आ गया, चटनी बनाने वाला भी मशीन आ गया अब सब कुछ मशीन आ गया तो आप भी मशीन ही हो जाएंगे और आप हो गए हैं पता है मशीन हम कैसे हो गए जिंदगी का रस चला गया आनंद चला गया पहले घरों में काम करते समय जो रस था आनंद था वो सब चला गया कैसे चला गया मैंने बच्पन का बंद हो गया तो गीत भी बंद हो गया अब किसी भी माँ को पूछो कि 20 साल पहले बच्चे के पैदा होने पर क्या-क्या गीत गाये जाते थे याद ही नहीं है तो अब क्या करते हैं जो SINEMA के गीत हैं उनका CD लगा के चला दे ते घर में बच्चा पैदा हुआ तो चोली के प क्योंकि वो गीत गाने के लिए जो समय मिलता था काम करते करते वो समय चला गया तो गीट चले गये शाधी के समह क्या क्या गीट गाए जाते थे याद नहीं है अब तो डीजे ले आते हैं और वीजे पता नहीं क्या-क्या उसको बोलते हैं बड़ा साउंड बॉक्स और लगा दिया और ऐसा शोर कान फोड़ने वाला जिसकी नसूर न ले न ताल तो हमारे यांग काम में आनन्द था देखिए मैं आपसे विनमरता पूर्वक एक बात कह सकता हूँ कि भारत की कोई भी मा शरीर श्रम से ठक सकती है बोर नहीं हो सकती ये शब्द बोरियत भारतिय शब्द नहीं है ये अंग्रेजों का शब्द है हिंदी में वैसे का वैसे ही हमने ले लिया बोर होना जी हम क्या कर रहे हैं बोर हो रहे है आजकल के बच्चों को मैं बहुत सुनता हूँ जी क्या कर रहे हैं बोर हो रहे हैं या तीसरा देखो, वो सब आपको बोरियत में ही ले जाएंगे, क्यों? क्योंकि इसमें interaction कुछ नहीं है, सब कुछ one-sided है, और गीत गाने में interactive है, ये एक side नहीं है, ये multi-sided है. तो हमारी माता ये गीत गाती थी, हर समय के लिए गीत बने है, पापड बना रही है, बड़ी बना रही है, उस समय के गीत अलग है, शादी के लिए मसाला पिस रहा है, उस समय के गीत अलग है, शादी के लिए पापड और बड़ी बन रही है, उस समय के गीत अलग है, ये गीत इकठे आजकल मैं कर रहा हूँ हजारों की संख्या है गीतों की लेकिन इनको लिपी बद्ध हम नहीं कर पाई किताबे नहीं छपी इनकी नोट बुक्स नहीं बनी तो धीरे धीरे खतम हो रहे है या तिरोहित हो रहे है इन गीतों में उत्तर सेदक्षन, पूरव से पश्य, धान की पौधे लगा रहे हैं तो अलग गीत हैं, धान काट रहे हैं तो अलग गीत हैं, धान को घर ले जा रहे हैं तो अलग गीत हैं, हमारे यहां हर काम के साथ गीत और संगीत है, क्योंकि बोरियत ना आए और आज जो आधुनिकता में से निकला है, मौडरनिजम में से निकला है, इसने सब कुछ खतम कर दिया, तो बोरियत ही आएगी, समय आपका ले लिया तो बोरियत आएगी तो बागवटे जी कहते हैं कि आपका जीवन, ये अब उनका पांचमा सूतर है, आपका जीवन जहां आप रहते हैं, जहां आप रहते हैं, मने आप अदरास में रहते हैं तो यहां की जो आबो हवा है, जो यहां की तासीर है, उसके हिसाब से चलना चाहिए, राजिस्थान मे रहते हैं तो वहां की आबो हवा तासीर से चलना चाहिए तो हर आबो हवा और तासीर में खास तरह के गीत, खास तरह का संगीत, खास तरह का श्रम, यह हजारों साल पहले बना और विक्सित हुआ है, यह वापस आएगा, मुझे इसके बारे में थोड़ी शंका होती है, लेकि पूछ सकते हैं मैं आपको बागवट्ट जी के 50 सूत्र बताऊंगा अगले 28 अभी तक 5 बताए कोई शवाल पूछना चाहें जी पूछे आथ उठाइए और मेरी विन्ती है भाईया कोई उठके ना जाए प्लीज थोड़ी देर रुकिए ये सवाल हो सकता है आपके भी काम के हो जरूरी नहीं है कि जिनोंने पूछा उनिके काम के हो सकता आपके भी काम के हो थोड़ी देर सब फिर कह रहा हूं कि नहीं लिख पाएं, तो भी चिंता मत करिए, ये सब सूत्रों की पुस्तकें बरपूर मात्रा में आ गई हैं, एक भाई कौन लेके आये, उनका मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, ट्रांस्पोर्ट में जाके, अंजनी कुमार जी हैं, हाँ, बहुत हाँ, पाँच सूत्र फिर से बताता हूं, सबसे पहला सूत्र जो मैंने कल कहा था, कि भोजन को बनाते और पकाते समय, सूरी का प्रकाश और पवन का इसपर्ष ना मिले, तो वो भोजन नहीं करना, अब सूरी के प्रकाश और पवन के इसपर्ष का लंबा विशलेशन मैंन खाना नहीं खाना रेफ्रिजरेटर का खाना नहीं खाना ये दूसरा जो सूत्र था बागवट जी का कि खाना पकने के 48 मिनट के अंदर खाना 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 पकने के 48 मिनट के अंदर खा लेना बचना नहीं चाहिए दूसरा सूत्र वो मैंने विस्तार से समझा तीसरा सूत्र थ था कि खाना बनाने का जो सामान है जैसे गेहूं का आठा चने का आठा दाल का आठा या तो बाजरी मक्की वगरा वगरा तो गेहूं पंदरे दिन क्या मने गेहूं का आटा 15 दिन पुराना तक खा सकते हैं और ये जो मोटे अनाज कहे जाते हैं जुवारी है, बाजरी है, मक्की है ये 7 दिन पुराने से जादा ना हो मतलब ये है कि घर में 15 दिन से पुराना आटा नहीं रखना सीधा सा सूत्र है हर 15 दिन पे नया आटा आता रहना चाहिए उतना ही आटा पिस्वाईए ना जितना जरूरत है आप चक्की लाते हैं तो बहुत अच्छा नहीं लाते हैं तो भी चक्की पर जो आटा पिस्वा कर ला रहे हैं वो 15 दिन से जादा पुराना ना ऐसा आप अपने घर में नियम बनाए तो ये तीसरा सूत्र है चौथा सूत्र है बागवट जी का जो मैंने आपको समझाया कि आप अपने शरीर श्रम को साट साल की उम्र तक कम मत करिये मतलब ये है उन्होंने एक उम्र बनाई है बच्चा जब पैदा हुआ और अठारे साल तक उनका एक कैटेगरी है अठारे साल से लेके साट साल उनकी दूसरी कैटेगरी है और साट साल के बाद सौ सवासो साल उनकी तीसरी कैटेगरी है तो बागवट जी का सूत्र ये है कि 60 के आगे की जो कैटिगरी वाले लोग है, 60-100 सवासुस, इनके जीवन का श्रम कम होते जाना चाहिए, उम्र के साथ. कम होते ही जाना चाहिए. ये ज़्यादा श्रम ना करें तो बीढहिए अच्छा है. इनको आराम ही करना है. तो 60 से आगे कि उम्रवाले श्रम को कम करते जाएं उम्र के हिसाब 18 से 60 के बीच के जो लोग हैं ये अपने श्रम को थोड़ा थोड़ा बढ़ाएं 18 से 19 में थोड़ा जादा 19 से 20 में थोड़ा जादा 20 से 21 में थोड़े जादा ये है अठारे से और एक साल वाले माने जिनका जनम हुआ है और अठारे साल वाले इनके लिए उन्होंने कहा है कि इनकी उम्र जो है ज्यादा श्रम करने की वहाँ है जो इनको खेलने के रूप में है आप वो माने की श्रम है जैसे बच्चा खेल रहा है ये उसका श्रम है तो जिससे उत्पादन भी होता हो चक्की चलाई तो आटा बन गया सिल्बटा चलाया तो चटनी बन गयी माने उत्पादन कुछ न कुछ हो तो उत्पादक श्रम 18-60 के बीच में कम मत करिए 60 के बाद इसको कम करते जाईए और 18 से एक साल के बीच के बच्चों को उत्पादक श्रम मत कराई यह है और आखरी सूत्र माने आज के हिसाब से कि आप अपने जीवन में तासीर का ध्यान रखिए आबो हवा का ध्यान रखिए बातावरण का ध्यान रखिए जहां आप रह रहे माने भोगोलिक परिस्थती एक शब्द में मैं अगर कहूं तो जियोग्रफिकल कंडिशन्स तो आपकी जो आबो हवा है इसका ध्यान रखिए इसका ध्यान कैसे रखना मैंने आपसे उधारन के लिए उप में कहा था कि भारत गरम देश है और कनाड़ा ठंडा देश है गरम देश के लोगों में हमेशा वात की प्रबलता रहती है शरीर का दोश है अब उसको क्या करेंगे वात की प्रबलता रहे ही पित और कफ आपका हमेशा कम रहेगा इसलिए भारत के लोगों को वात के रोग सबसे जादा है के हैं और दस प्रतिशत रोग कफ के हैं कफ के रोग हमारे यहां सबसे कम हैं पित्त के थोड़े जादा वात के सबसे जादा क्योंकि हम गरम जगे रहते हैं तो आप ध्यान रखिए कि गरम जगे में ऐसे काम मत करिए जिससे वात बढ़े जैसे मैं आपको एक उधारन दूँ माफ करिएगा यह उधारन देते हुए आप दौड़ लगाते हैं रणिंग इसमें वात सबसे जादा बढ़ता है हमारे यहां आजकल एक फैशन आया मौर्निंग में दौड़ो दौड़ना नहीं है चलना है चलने और दौड़ने में अंतर आप समझते हैं दौड़ने में उर्जा बहुत शरीर की गर्मी बहुत शरीर की बढ़ेगी और वात को बढ़ेगी वात बढ़ेगा तो यह घुटने बहुत जल्दी आपके ठकेंगे आप देख लो जितने हिंदुस्तान के रनर है ना रनर सौ मीटर दौड़ने वाले दो सौ मीटर 35 साल के बाद किसी के घ जोइंट्स मिलखा सिंग के तो भारत दौड़ने वाला देश नहीं है मने सुबह आप जाओ तो मौर्निंग वाक के लिए जाओ रनिंग के लिए मत जाओ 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 तो बात बढ़ेगा बात बढ़ेगा तो तकलिफाए तो बागवटे जी बहुत गहरी बात कह रहे है ज कफ बहुत बढ़ता है क्योंकि ठंड है ठंड में हमेशा कफ बढ़ता है तो ठंडी लोग हैं ठंडे देश हैं ठंडा आव हवा है तो कफ बहुत बढ़ेगा तो वो उसका ध्यान रखें जो कनाड़ा में रहते अमेरिका में रहते कि कफ मत बढ़ने दो अब बात ना Europe और America वालों का तो सारी दुनिया निरोगी पित जो है वो सम्मे वैसे भी रहता है पित जो है ज़्दा तर सम्मे ही रहता है तो ये पांचमा सुत्र है तो ये पांच सुत्र मैंने फिर से आपको बता दिया राजीव जी आपके प्रथम सुत्र के अनुसार सोलार कुकर कितना उपयोगी है बहुत अच्छा सवाल है मैं इंतिजार कर रहा था कोई पूछे देखिए मेरे प्रथम सुत्र के अनुसार सोलर कुकर सबसे जादा उपयोगी है क्योंकि बागवट जी क्या किरें सूरिका प् बहुत अच्छा लेकिन कौन सा सोलर कुकर? देखिए एक सोलर कुकर ऐसा आता है जिसमें डबे को बंद करके खाना बनाने के लिए रखते हैं आ वो सब एल्यूमिनियम के डबे हैं वो ध्यान रखियेगा आपने देखा ना सोलर कुकर में वो डब्बे बंद करके हम रखें और कल मैं कह चुका हूँ इस बात को कि अल्यूमिनियम दुनिया का सबसे खराब मेटल है जिसमें खाना नहीं रख सकते तो सोलर कुकर ऐस टेकनॉलजी अच्छी है लेकिन उसके वैसल्स चेंज करें तो अल्यूमिनियम के वैसल जब तक है तब तक ये सोलर कुकर का खाना जहर है लेकिन सिद्धानत रूप में सोलर कुकर भारत के हिसाब से सबसे अच्छी टेकनॉलजी है तो आप बोलेंगे फिर कोई वैसल बदल के उसमें रखे रखिए पीतल के रखिए कांसे के रखिए तो वो ये कहते हैं सोलर कुकर बनाने वाले के टाइम ज़्यादा लगता है मैं उनसे कहता हूँ टाइम का बचाने का चक्कर छोड़ दीजे क्योंकि यहाँ टाइम बचाएंगे तो दूसरी जगे जाएगा हॉस्पिटल में तो जैसे ही सोलर कुकर में वैसल आ जाएं पीतल के कांसे के आप उनका जरूर इस्तेमाल करिए वो विज्यान के हिसाब से बागवट के हिसाब से सबसे उत्तम है जब तक अल्यूमिनियम है तब तक मत करें मेरी एक विंती है आप मुझे सर मत कहिए या तो भाई कहिए राजीब भाई कहिए कुछ भी कहिए सर मत कहिए सारे नएів इन्यूवेशन बोलूँगा, बोलूँगा, कल परसों अभी 28 तक ये विशे आएगा, बागबट का सूत्र आएगा, उसके रेफरेंस में मैं बोलूँगा, आपके दूसरे सूत्र के इसाब से 48 मिनिट में खाना खा लेना चाहिए, पर जो बच्चे स्कूल सुबह चले जाते हैं और शाम को स्कूल भेजिए, आप बोलेंगे जी खाते नहीं है, मैं आपको इसका तरीका बता देता हूँ, कैसे खाएंगे वो खाना, हमारे शरीर की अपनी एक साइकल है, और वो साइकल ये है, कि कोई भी खाना खाएं, तो उसके आठ घंटे के बाद ही भूक लगेगी आपको, ये शरीर का अपना नियम है, तो बच्चों के ऊपर भी ये नियम है, पुरुषों के ऊपर, इस तरे सब के ऊपर, तो साइकल शरीर की ये है, कि खाने के आठ घंटे के बाद ही भूक लगेगी, तो एक रात पहले का खाना उनको उस समय खिला दीजे, कि सुबह तक आठ घंटे पूरे हो जाए, मने अगले दिन शाम कोई खाना खिला दीजे, रा को मत खिलाइए, शाम को छे बज़े तक अगर आपने खाना खिला दिया, छे बज़े तक, तो आठ नो बज़े तक सोने की नीद उनको आई जाएगी, क्योंकि डेड़ घंटे के बाद जैसे ही खाना पच और छे बज़े से आठ घंटा गिनेंगे, तो सबेरे चार-पांच बज़े तक वो पूरा हो जाएगा, तो चार-पांच बज़े के आसपास जब वो सो कर उठेंगे, तो इतनी तेज भूख लगी होगी, कि आप रोटी, दाल, चावल खिला दो वो खा के चले जाएगे, आ आधा खाना पचा, आधा नहीं पचा, सबेरे उठने पर भूख लगेगी कैसे, तो आप शाम का खाना जल्दी खाने लगिए, माने सब लोग जैन ही हो जाईए, परोख शुरूप से मैं ये कहता हूँ, कि जैन धरम आप पालन करें, वो महत्तु का है, धारन करें, वो महत् नहीं है, आप आचारी श्री को बंदन करें, बहुत अच्छा नहीं करें, तो शाम का खाना तो छे बजे खालें, तो आप आचारी श्री के बंदन से भी बड़ा काम करेंगे, वो आचारी श्री भी यही कहते है, शाम का खाना जल्दी खाओ, तो आप थोड़े जैनी हो जा राओं रात का खाना बिल्कुल बंद कर दीजे क्योंकि बागवट्टी जी का यह जो पहला नियम है यह अभी मैंने आधा ही बता सूरी का प्रकाश और पवन का इसपर्श हर समय वो कहते हैं खाते समय पीते समय रहना ही चाहिए अब छे वजे के बाद तो सूरी प्रकाश रह है तो विटेमिन डी मिले और बच्चों को विटेमिन डी सबसे जादा चाहिए इसलिए बच्चों को तो रात का खाना बिल्कुल बंद करिए शाम छे बज़े खिला दीजे सुबह साथ बज़े जब स्कूल जाएंगे खुब भूक लगी होगी उस समय साथ बज़े पराठ जितना पराठा पूड़ी जो जो पकवान सब सुबह सब सब सुबह दुपहर का खाना थोड़ा कम और रात का विल्कुल कम शाम का विल्कुल कम तो बच्चों को भरपेट खाना खिला के स्कूल बेजिए लंच बॉक्स की जरूरत नहीं है जब वो घरा है तो दूसरा कुछी उठते ही खाना खाते हैं आप देखो चिनिया है सुबह सुबह खाने पर लग जाएगी गाए बैल भैस बकरी सब सुबह खाने पर लग जाएगी क्योंकि वो शाम को सूरी के बाद खाना नहीं खाते कोई गाय रात को खाना नहीं खाती खिला के देख लो जरसी गाय एसी है इस तासीर को ध्यान में रखकर रात का खाना जल्दी करिए सुबह भरपूर भोख लगे और निवेदन इतना ही है कि खाली पेट बच्चों को कभी स्कूल मत भेजे खाली पेट तो कभी मत भेजे आपने कह दिया जी दूद पीके गया दूद पीके गया मने एक तरह स से खाली पेट सॉलिड कुछ नहीं है सॉलिड सुबह सुबह शरीर में जाना बहुत ही आवशक है अगर भविश्य में आप उसको एसिडिटी अलसर पेप्टिक अलसर से बचाना चाहते हैं तो हाँ पीज हमारे जिंतकों ने कहा है हमारे बुज़ूर्गों ने कहा हमारे इ अपनाएं और ऐसे कौन से परिवर्तन हैं जिसे हम ठुकरा है बहुत अच्छा सवाल देखिए दुनिया में हर समय परिवर्तन होते हैं यह प्रकरती का नियम है और यही जीवन है यह बिल्कुल सही बात है लेकिन हमें ध्यान ये देना है कि कौन से परिवर्तन हमारे अनु परिवर्तन होगा वो आपके अनुकूल है और जो आबो हवा और परिस्थिती में आप नहीं रहते हैं वहां जो परिवर्तन होगा और आप उसको धारण करेंगे वो आपके प्रतिकूल है अब मैं इसको और इस्पश्ट करता हूं यूरोप और अमेरिका में पिछले सौ सा भी वो उनके लिए बहुत अनुकूल है उनके लिए रैफ्रिजरेटर यूरोपियन लोगों के लिए बहुत काम की चीज़ है जब मैं ये भाशन जर्मनी में दूंगा तो उल्टा ही बताऊंगा उनको मैं कहूंगा जरूर रैफ्रिजरेटर लाओ माइक्रोवेव ओवन भ रखो उनके लिए बहुत अनुकूल है क्योंकि उनकी कंडीशन में वो परिवर्तन हुआ है हमारी कंडीशन में जो हम परिवर्तन करेंगे वो हमारे लिए अनुकूल होगा अब जैसे मैं आपको उधारण दो चक्की है चक्की तो चक्की में एक परिवर्तन आज हुआ है प उसके चारों तरफ हम उसको चाक को गुमाते थे, बीच में लकडी का एक उसमें वो लगाते थे, वो लकडी का हमने निकालके उसमें बीरिंग लगा दिया, ये भी परिवर्तन हुआ, ये हमारे अनुकूल बैठता है, क्योंकि बीरिंग लगने के बाद उसका जो फ्रिक्शन है, वो कम हुआ, और फ्रिक्शन कम हुआ, तो हम कम श्रम में ज़्यादा उत्पादल ले सकते हैं, श्रम तो हो ही रहा है, लेकिन जितने श्रम में हम पहले एक किलो आटा लेते थे, उतने ही श्रम में अब तीन किलो आटा मिल रहा है, ये भी परिवर्तन है, लेकिन ये हमा बेरिंग का पईया है अब उसका क्या हुआ कि बैल को खीचने में मदद हो गई पहले बैल एक टन अनाज लेके जाता था अब बेरिंग लगई हुई बैल गाड़ी में वही बैल तीन टन लेके जाता है और बिना थके हुए तो ये भी परिवर्तन है तो परिवर्तन हमारे आबो हवा आबो हमावाने परियावरन और हमारी प्रकरती के अनुकूल है तो हमारे लिए बहुत अच्छा है और दूसरों के आबो हवा और प्रकरती के अनुकूल जो परिवर्तन है वो आपको उतना अच्छा नहीं है ये है क येस, जादा अच्छा नहीं है, लेकिन मजबूरी हो तो ठीक है, अगर आपके पास उसका कोई विकल्प नहीं है, तो जरूर इस्तेमाल कर लीजे, लेकिन अगर विकल्प है, भारत में तो है, ये मैं जानता हूँ, इसलिए जादा अच्छा नहीं है, अबो हवा से जुड़ में चावल का उपियोग ज़्यादा करें, बिल्कुल सही होगा, आप इस समय चिन्नई में रहते हैं, तमिलनाडू और पूरा एरिया चावल के लिए मशूर है, तो आप चावल ही ज़्यादा खाईए, और इसको ज़्यादा आगे बाद गहरी बता देता हूँ, यहां की ज मिट्टी रेती ली है, जिसमें पानी ठिकेगा नहीं, यह भगवान ने अच्छे से बनाया है, राजिस्थान के लोग जहां रहते हैं, जिस तापमान में रहते हैं, जिस आवो हवा में रहते हैं, उनको शरीर में कुछ ऐसे केमीकल ज्यादा चाहिए, तो वो उस मिट्टी में ही है, जो रेती ली है, आप जहां रहते हैं, यहां की आवो हवा तापमान राजिस्थान से बिन्न है, युमिडिटी ज्यादा है, तो आपको वो केमीकल नहीं चाहिए, तो भगवान ने ऐसी मिट्टी बनाई, तो यहां की मिट्टी से जो चावल पैदा हो रहा है, वो आप ज़्यादा खाईए, अब समस्या आपके साथ यह है, कि आप राजिस्थान से आतो गए, राजिस्थान छूटा नहीं आप से, वो छूटता नहीं है, समस्या वहां आती, हम बिहार से आ गए, तो सिर्फ इस्थान परिवर्तन हुआ, मन परिवर्तन नहीं हुआ, मन आपका स्वाद भी नहीं चूटा ये सम मन का खेल है मन से सारे स्वाद और वो सब जुड़े मन नहीं चूटा तो स्वाद नहीं चूटा तो आप फिर गेहुं मंगवाते हैं और उसको रोटी बनाके खातें वह स्वाद के लिए तो ठीक है पॉष्टिकता के हिसाब से आपके लिए चावल ज्यादा ठीक है तो शायद आपने एक बैलेंस बना लिया है कि रोटी भी खाते हैं चावल भी खाते हैं यही है ना तो इसी को चलने दीजिए मैं आपका मन छुड़ाना नहीं चाहता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप पर्मनेंट यहां रहें एक दिन राजिस्थान तमिलनाडू से अच्छा हो जाएं तो आप चले जाएं यह मैं चाहता हूँ तो मेरे लिए वो स्वदेशी के लिए अच्छा है तो आप मन को और स्वास्थ को बैलेंस कर लीजे बैलेंस इसमें यह है कि दो-तीन रोटी खा लीजे और थोड़ा चावल खा लीजे ऐसा कुछ कर ले थोड़ा इडली खा लीजे और थोड़ा हलुआ खा लीजे हलुआ इडली के साथ जरूर खा लीजे बैलेंस के लिए थोड़ा दोसा खा रहे हैं तो थोड़ा बाजरी का रोटी का एका टुकड़ा या आधा बाजरी की रोटी का ये मैं बताऊंगा आपको आने वाले समय में किसके साथ क्या खाएं और आपका बैलेंस बना रहे हैं टिका रहे हैं लेकिन इसको ध्यान में रखिए कि आप स्वा पास्तों को बैलेंस करिए जी आखरी सवाल राजी यह जो आपने बोला कि एल्यूमुनियूम खाने के इसाफ से बहुत गंदी चीज है तो आज जो भी खाना पैक हो रहा है वह जो भी चीज है वह उसमें अंदर यूज आ रहा है मतलब जो साइंसिक के इसाफ से जो भी जो प खाना पैक करते हैं ले जाने के लिए रास्ते में यह बहुत ही खराब है अच्छा नहीं है तो आप बूलेंगे किस में पैक करें've ? खाना कप्ड़े में पैक करना सबसे अच्छा अच्छा है कपड़ा कि этот यह सूति कपड़ा होता है न पतला एकदम पतला उसमें जो पोटी बांद कर रखना सबसे अच्छी पैकिंग है। बैनों और भाईयों, महान रिशी बागभट द्वारा रचित अश्टांग हिर्देम पर आधारित स्वदेशी चिकिस्टा के व्याख्यानों को आपने सुना। राजी भाई ने स्वदेशी चिकिस्टा के ऊपर व्याख्यानों में आपको बताया कि किस तरह से हम अपने स्वस्ट को अच्छा रख सकते हैं, बिना दवा के, बिना डॉक्टर के हम अपना इलाज कैसे कर सकते हैं ये आपने उनके व्याख्यानों में सुना। आईए अब हम इन व्याक्षानों के आधार पर और बागवट रिशी के द्वारा रचित अश्टांग हिर्द्यम के आधार पर सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लें और सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लेकर अपने वात अपने पित और अपने कफ के वारे में जाने और इन त्रिदोशों के आधार पर अपने शरीर को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं इसके वारे में जाने इन सुदेशी चिकित्सा शिवरों में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से अपने बात को अच्छा रखें किस तरह से अपने पित्त को अच्छा रखें किस हम किस तरह का खाना बनाएं, हम किस तरह का भोजन तयार करें ताकि वो प्रकर्ति के आधार पर हो, इन त्रिदोशों के आधार पर हो, ताकि हमारे परवार का स्वास्त अच्छा रहे. भाईयों और भेनों, आपने सोदेशी चिकिस्षा व्याख्यान सुना, सोदेशी चिकिस्षा के वारे में जाना, अब हमारा कर्तब है कि हम अपने सभी जनजन को, हभी अपने भाईयों को, सभी भारतियों को सोदेशी चिकिस्षा के वारे में बताएं और देश की सेवा करें हम अपने यहाँ पर इस तरह के शेवरों का आयोजन कर सकते हैं, हमको अगर कोई बिमारी है, कोई परेशानी है, कोई सामान ने बिमारियों के बारे में जानकारी चाहिए, तो क्रप्या करके हमारे इस नंबर पर संपर कर सकते हैं, 98252520